Good morning everyone, welcome to Exam Orbit classes. तो आज के इस सेशन में 5 मिनट में टॉप 10 Current Affairs के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। सबसे कम समय में सुपर फास्ट रिवीजन इस क्लास में आप सभी का होता है। सभी परीक्षाओं के लिए यह क्लास महत्वपूर्ण है और आज है 15 मार्च और आज के इस सेशन में 15 मार्च से बनने वाले टॉप 10 Current Affairs के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो कि आपकी सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण हैं। पहला सवाल है कि वंदे भारत एक्सप्रेस का संचालन करने वाली एशिया की पहली महिला लोको पायलट कौन बनी है? तो फ्रेंड्स, एशिया की पहली महिला लोको पायलट बनी है सुरेखा यादव। सही आंसर है ऑप्शन ए। अगला सवाल है कि केंद्रीय सड़क और परिवहन मंत्री यानी कि नितिन गडकरी ने किस शहर में पहली मेथनॉल से चलने वाली बस का अनावरण किया है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, बेंगलोर। आंदोलनकारियों और उनके आश्रितों को सरकारी नौकरियों में 10% क्षैतिज आरक्षण देने के प्रस्ताव को मंजूरी किसने दे दी है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे ये मंजूरी उत्तराखंड की गवर्नमेंट के द्वारा दी गई है। सही आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि व्यास सम्मान 2022 से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो व्यास सम्मान 2022 दिया जाएगा ज्ञान चतुर्वेदी को, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। इनका एक उपन्यास है पागलखाना, जिसके लिए इन्हें व्यास सम्मान 2022 से सम्मानित किया जाएगा। राइट आंसर है ऑप्शन ए। नदियों के लिए कार्रवाई का जो अंतर्राष्ट्रीय दिवस है ये कब मनाया जाता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, 14 मार्च को। संघाई सहयोग संगठन यानी कि एससीओ के सदस्य देशों के सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों की जो 18वीं बैठक है ये किस शहर में आयोजित की गई है? तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 2023 में जो एससीओ है इसकी अध्यक्षता भारत कर रहा है और बैठक हुई है नई दिल्ली में। अगला सवाल है कि सी चेंज क्लाइमेट के लिए भारत का राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? तो सी चेंज क्लाइमेट के लिए भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है किसे? इनका नाम है श्रेया घोड़ावत। सही answer option A. G twenty flower festival का आयोजन कहाँ पर हुआ है? तो जी ट्वेंटी फ्लावर फेस्टिवल का जो आयोजन है ये नई दिल्ली में किया गया है। राइट आंसर है ऑप्शन बी। कृत्रिम बुद्धि द्वारा संचालित दुनिया के पहले रेडियो प्लेटफॉर्म का क्या नाम है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे इसका नाम है रेडियो जीपीटी। सही आंसर है ऑप्शन बी। अगर आप सभी को इस क्वेश्चंस के बारे में डिटेल से जानना है तो सुबह 4 बजे वाली जो क्लास होती है इसे एक बार ज़रूर देख लीजिएगा।
किसे हाल ही में एलआईसी का अंतरिम अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो एलआईसी के अंतरिम अध्यक्ष बने हैं सिद्धार्थ मोहंती। सही आंसर है ऑप्शन ए। भारतीय अक्षय ऊर्जा विकास एजेंसी को इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस कंपनी का दर्जा किसने दिया है? तो सही आंसर होगा ऑप्शन बी, आरबीआई ने। तो फ्रेंड्स, ये जो टॉप टेन क्वेश्चंस थे, अगर इनके बारे में डिटेल से डिस्कस करना है या डिटेल से आपको जानना है तो सुबह चार बजे वाली जो क्लास होती है इसे एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। इस क्लास में आपको करंट अफेयर के साथ साथ स्टैटिक जीके भी कराया जाता है, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। तो ये सेशन आप सभी को कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।